आपने तो कभी नहीं पूछा भारतीय जनता पार्टी से क्यों जाति का नाम लेती है चुनाव के वक्त में, कहीं पूछा आपने?
मैं कह रहा भाई
कैसे लोग मंच पे खड़े होकर बोलते हैं किस जात से हम आते हैं?
मेरे सामने आप बैठे हैं, मेरे सामने आप बैठे हैं अनुराग भाई, और आप मेरे सामने बैठ करके चर्चा करेंगे तो मैं आपसे पूछूंगा।
क्या बोला कि नहीं बोला? ये सवाल तो आप, नहीं नहीं सवाल पूछ रहा हूं मैं, जवाब दीजिए। आ, बधाई आपको। अरे हम ही आपके सामने बैठ पाएंगे, बीजेपी वाले नहीं बैठेंगे, नहीं बैठेंगे बीजेपी वाले।
अब आप परिकल्पनाओं में जीना चाहें तो वो आपके लिए अच्छा है।
यही तो दिक्कत है इस देश के अंदर में। जब जानी नहीं, जब चर्चा का विषय होता है तो बीजेपी भाग जाएगी, फिर आप कहोगे आप ही मेरे सामने बैठे हैं तो बीजेपी वाले क्या करेंगे, झुंझुना बजाएंगे क्या? उनकी जिम्मेदारी नहीं है क्या समाज को आगे ले जाने की?
आप भैया नेक्स्ट टाइम बीजेपी वालों को बुलाइए, नेक्स्ट टाइम, नेक्स्ट टाइम
कमाल की बात कर रहे हैं आप भी, क्या आप मेरे, मैं आपके सामने बैठा हूं, बुलाइए बीजेपी वाले को अपने
नेक्स्ट टाइम नहीं एवरी टाइम होता है।
आप बीजेपी को बुलाइए।
सामने बैठाइए उनको।
अरे नेक्स्ट, अरे स्वामी जी नेक्स्ट टाइम नहीं एवरी टाइम होता है। इनको पता है ये मौके पे चौक, ये खिलाड़ी आदमी है, ये स्पोर्ट्स शूज पहन के खेती करने वाले हैं, कहां
नहीं खिला।
मौके पे चौका नहीं, हम, अरे हम तो अवेलेबल हैं स्वामी जी आपके सामने, लेकिन बीजेपी आपके सामने नहीं आएगी,
इनसे ये डिबेट में आप कहां हल्के में ले रहे हैं उनको। भाटिया जी अरे रिलैक्स अनुराग जी, देखिए स्वामी जी सिंपल आदमी है, आप उन्हें समझिए, ये अभी नहीं जानते हैं।
बीजेपी नहीं आएगी क्योंकि जवाब ही नहीं देना है ना।
आप स्पोर्ट्स शूज पहन के खेती करते हो और बिस्लरी के पानी के गोलगप्पे खाते हो, इन्होंने नहीं पता अभी, रिलैक्स करिए भाटिया जी।
स्पोर्ट्स शूज तो क्या नहीं तो आप क्या कहते चाहते हो?
नहीं नहीं रिलैक्स यतेंद्र भाटिया जी, रंगरेज जी देखिए, नहीं नहीं please Anurag ji, no please don't make it about you, thank you.
नहीं नहीं खेती करने वाले लोग हैं ना, क्या जूता पहन के खेती नहीं होगी? ये नहीं जूता पहन सांप काट लेगा तो कौन बचाएगा?
Bhatia ji एक साथ आ जाओ। हरियाणा में इलेक्शन हुआ, नहीं रखिए भाई चारों को, हरियाणा में इलेक्शन हुआ, ये विपक्ष कहता रहा जाट वर्सेस नॉन जाट, कि दलित और जाट ओपनली कह रहा हूं आज सतीश जी, बीजेपी के खिलाफ हो गया है, बीजेपी को वोट नहीं करेगा। किसान तो फार्मर लॉ से वैसे ही खिलाफ था, तो बीजेपी का तो हारना तय है। और ये परक्यूलेट कर लिया नीचे तक, जमीन तक, सब इकट्ठे हो गए, सब इकट्ठा हो गया हरियाणा में, इकट्ठे होकर वोट कर दिया। तो कांग्रेस को कुछ नहीं मिला तो ईवीएम। सबके इकट्ठे होने में क्या खराबी है भाटिया जी, सिर्फ इतना पूछ रहा हूं।
ये सर ऐश्वर्या जी, मैं आपकी बात का जवाब देता हूं। सबके इकट्ठे होने का मतलब है ये इशारा है। अगर अभी भी ये यहाँ बैठे हुए जितने राजनीतिक प्रवक्ता इस बात को नहीं समझ पा रहे तो ये इनकी कमजोरी मैं कह सकता हूं और कुछ नहीं कह सकता। देश ने हर इस इलेक्शन से, इस स्टेट ने क्लियर कट इशारा दे दिया कि ना तो वो जातियों में बटे हैं और ना इनकी बातों में आने वाले हैं, ना इनके किसी भ्रम में आने वाले हैं। उनको सरकार चाहिए जो उनको सर, मजबूत सरकार दे, जो सरकार उनके लिए काम करे, जो बटी ना हो, जो कटी ना हो, जो सिर्फ भाषण दे के और लोगों को झुंझुना ना पकड़ाए, जमीनी तौर पे काम करके दिखाए। अब इसमें ना तो कोई जाति का सवाल आया, और ये हरियाणा की जनता को मैं बधाई देना चाहता हूं कि हरियाणा की जनता ने प्रूव कर दिया, ना तो वहां कोई जाट, ना कोई और समाज, ना बट के एक साथ होके उन्होंने वोट दिया।
अगर इसमें कोई गलती है, अगर और सबसे बड़ी बात है, मैंने आपको पिछले आपके एक प्रोग्राम में कहा भी था कि मैं किसी के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन मैं तो जमीनी तौर पे उस बात की बात करता हूं। मैंने जम्मू कश्मीर में भी आपको कहा था कि वहां की जनता को कुछ फैसले सरकार के नहीं पसंद आए, वो सरकार को नहीं चाहेगी, वोट आउट करेगी, और वो हुआ। सरकार को वोट आउट किया उन्होंने, एंटी बीजेपी वोट दिया, इसमें कोई गलत नहीं है।
रंगरेज जी आ रहा हूं,
जो, जो, जो अगर जो भी जनता चाहती है और जनता, आपको जनता की बात का सम्मान करना पड़ेगा। आप जनता को अब और बेवकूफ नहीं बना पाएंगे, ना जनता को आप जातियों में बांट के उनकी बातें करके उनको करके नहीं कर पाएंगे। आपको काम करके दिखाना पड़ेगा। जो सरकार काम करके दिखाएगी, जो सरकार का काम नीचे लेवल से लेके नजर आएगा जनता को, और जो जनता को सबसे बड़ी बात है जिस पे भरोसा होगा, जिस सरकार पे आने वाली वो उसी को वोट देगी। आपने कहीं पर भी उनको अपना विश्वास नहीं जीत पाए, इसलिए आप हरियाणा में हार गए और जातियों में वो नहीं बटे। मैं आज भी कहता हूं ये देश जाग चुका है, ना तो ये किसी जाति में बटेगा, ना किसी जाति की बात पे बटेगा, ये सिर्फ और सिर्फ काम पे बटेगा। अगर किसी ने काम करके, अगर वहां पर मुझे भी लगता था शायद भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ वहां पर एंटी इनकम्बेंसी हो जाएगी, दस साल में हो जाती है, कॉमन बात है, ले, बिल्कुल लगता था, ये रियलिटी है, लगता था कि भाई लोगों को है, लेकिन लेकिन सबको लगता था, लेकिन ले, जनता ने काम देख के वोट दिया साहब,
ओके, हाँ आपको भी लगता था ना? नहीं नहीं, ये एक रियलिटी है, मैं एक रियलिटी सबको लगता था, मैं बता रहा हूं ना, ब्यूरोक्रेट्स को भी लगता था, सबको लगता था, लेकिन जनता ने वोट दिया, जनता ने अपनी वोट की शक्ति दिखाई। The the power of this finger, इसको गलत सेंस से मत लीजिएगा, इसी पे इंक लगती है।
जनता ने काम देख के वोट दिया।
The power of the finger, जनता ने वोट देके जो ताकत दिखाई है ना, अनुराग भदौरिया, आप हमेशा खुजाते रहते हैं, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं ऑन the face, वो जनता ने इशारा दिया रियली अनुराग जी कि एक साथ आने में कोई खराबी नहीं है। रंगरेज जी, आपके नेता असदुद्दीन ओवैसी साहब तो स्वामी जी क्या नहीं बोलते, पंद्रह मिनट के लिए दे दो, उनके भाई बोलते, कोई बोलता है पांच ही मिनट दे दो। तो अगर किसी ने हिंदू एकता की बात कर ली तो AIMIM को क्या खराब कैसे लग गया, कम्युनल कैसे हो गया, मुसलमानों के पतन की बात कैसे हो गई? कभी तो मैंने नहीं सुना किसी ने यह कहा हो कि ओवैसी साहब ने मुसलमानों की एकता की बात कर ली तो हिंदुओं के पतन की बात कर ली, तो फिर मुसलमानों का पतन कैसे हो जाएगा अगर हिंदू एक साथ हो जाएंगे?
देखिए देखिए ऐश्वर्या भाई, मैं एक बात कहना चाहूंगा, जो आदमी संविधान की शपथ लेता है उसके लिए सब धर्म एक जैसे होते हैं और सबका सम्मान उनका करने का उनका अधिकार होता है।
जी रंगरेज साहब,
मगर जब वो बटेंगे और कटेंगे करने की बात करते हैं, और जो मोदी जी हैं कपड़े से पहचानने की बात करते हैं, योगी जी अस्सी बीस की बात करते हैं, शमशान कब्रिस्तान की बात करते हैं, बटन इतनी जोर से दबाव के शाहीन बाग तक जो है उसका करंट जाए, तो इस तरीके की जो बयानबाजी होती है उससे क्या होता है, समाज टूटता है या बनता है? आप, मैं पूछना चाहता हूँ, मगर इसमें बीजेपी के प्रवक्ता तो है नहीं जिनसे हम सवाल पूछा जाए। दूसरा सवाल मेरा कि जो जातियों की बात की जा रही है, गुरुजी कह रहे कि मैंने बहुत बड़ी यात्रा निकाली, तीन चार पाँच लाख दस लाख लोगों तक वो पहुंचे कि भाई जातियों में मत बटिए।
मैं पूछना चाहता हूं आपसे कि आप ये बताएंगे आपका जो आश्रम है उसमें दलित भाई कितने हैं? मैं पूछना चाहता हूं उनसे क्या आप उन्हें सम्मान देंगे, उनको
बढ़िया प्रश्न पूछा है। हाँ
अब आपको बताना पड़ेगा स्वामी जी,
अपनी प्लेट में खिलाएंगे?
हाँ वो बता देंगे।
अगर कोई मूंछ रख लेता है कोई दलित समाज का आदमी तो उसको मार दिया जाता है। ऐश्वर्या भाई, अगर कोई कोई पानी पी लेता है किसी कुएं से तो उस बच्चे को पीट के मार दिया जाता है। और ये तो जाति जातियां।
शर्म आनी चाहिए।
और मैं दूसरी एक तीसरी बात एक और बताना चाहूंगा, अब ठाकुर साहब है, हमारे योगी जी हैं, ठाकुर हैं, दलितों की नेता मायावती जी हैं, चंद्रशेखर जी हैं, तो इसी तरीके से समाज के सब तरीके के लोग नेता हैं, सबके नेता हैं।
पर यह किसने कहा, पर यह किसने कहा कि भैया दलितों का रिप्रेजेंटेशन एक दलित ही कर सकता है?
क्यों आप गठबंधन करते हैं फिर? क्यों जातियों के लोगों से गठबंधन करते हैं
आप सोचिए तो आप क्या बोल रहे हैं। आपने क्या सचमुच कोई किताब नहीं पढ़ी? आपने क्या किसी का, जितने भी सोशल रिफॉर्मर्स हुए हैं हिंदुस्तान की में आजादी से पहले और आजादी के बाद, आपने क्या किसी का वक्तव्य नहीं सुना? क्या आपके नेता ने नहीं सुना? यह किसने कहा कि अगर रतिंदर भाटिया सिख हैं तो इनका रिप्रेजेंटेशन, इनकी नुमाइंदगी सिर्फ एक सिख ही कर सकता? मैं कपूर हूं, मैं उत्तर प्रदेश से आता हूं। कास्ट में जाएंगे, सब कास्ट में जाएंगे, किसने कहा कि मेरी नुमाइंदगी सिर्फ खत्री ही कर सकता?
आप? आप ये देखिए, ऐश्वर्या ऐश्वर्या
आप बात समझिए भैया, जो काम अच्छा करेगा हम उसको वोट देंगे, वो कपूर हो या खान हो, अगर वो हमारे लिए काम करेगा देश की जनता के लिए तो जनता वोट देगी।
ऐश्वर्या भाई सुनिए, अच्छा सुनिए सुनिए ऐश्वर्या भाई सुन तो लीजिए। ऐश्वर्या भाई,
पूरा देश मोदी है क्या?
मैं।
नहीं ना। देश ने तीन बार पंद्रह साल से वोट कर रहे हैं, किस लिए? क्योंकि जो मोदी काम करता है। अखिलेश यादव के लिए 2024 में उनको सीटें मिली ना, क्या सारे यादवों ने दी क्या सिर्फ? आप ये कहना चाह रहे हैं? नहीं।